Hello students, welcome to upciss Tally series का लेक्चर नंबर 66 है और आज हम इस वीडियो में TDS के बारे में पूरा कंप्लीट देखेंगे। TDS क्या है और TDS को कहां पर यूज किया जाता है और उसकी एंट्री हम tally prime में कैसे करेंगे, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में पूरा हम आज कवर करेंगे। चलिए तो यहाँ पर सबसे पहले TDS के जो नोट्स हैं वो हम डाउनलोड कर लेते हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पर जाना है upciss, ठीक है। आपको पता होगा पहले से कई बार आपने डाउनलोड किया है नोट। यहाँ पर आपको इस वेबसाइट पर जाना है upciss youtube dot com, ठीक है। इस वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर आपको नोट्स में जाना है। तो यहाँ पर आपको tally स्टडी मटीरियल मिल जाएगा, यहाँ पर इसे आप ओपन करें, ठीक। और फिर उसके बाद यहाँ पर ये सारे tally के नोट्स हैं जो हमने पिछले वीडियो में पूरा कंप्लीट पढ़ा दिया है। तो यहाँ पर इसमें आप लास्ट में आएंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे TDS के नोट्स, यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेने हैं, ठीक है। यहाँ पर इसको हम डाउनलोड कर और हमें यहाँ पर TDS calculation on salary in Excel file इसको भी डाउनलोड करना है क्योंकि इसकी भी हमें जरूरत पड़ेगी, ये भी हमने प्रोवाइड कर दिया, आप इसको भी डाउनलोड कर लें, ठीक है। तो यहाँ पर हमने tds notes और TDS कैलकुलेशन के लिए एक एक्सेल सीट बनाई है जहाँ पर फार्मूले वगैरह यूज किए हैं, वो भी यहाँ पर हमने डाउनलोड कर लिया और आपको भी हमने प्रोवाइड कर दिए हैं, ये आप यहाँ पर आके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर इसको हमने डाउनलोड कर लिया, इसको डेस्कटॉप पर ले आते हैं। चलिए तो सबसे पहले यहाँ पर TDS, TDS का पूरा नाम क्या है? Tax deducted at source, ये TDS का पूरा नाम है। TDS जैसा कि आपको पता है tds kya hai, एक टैक्स है। TDS kya hai, टैक्स है जो गवर्नमेंट के द्वारा लगाया जाता है। सभी प्रकार के टैक्स गवर्नमेंट के द्वारा ही लगाए जाते हैं। और टैक्स आपको पता है कि दो प्रकार के होते हैं, एक होता है आपका डायरेक्ट टैक्स, दूसरा होता है इनडायरेक्ट टैक्स। तो जो आपका TDS है ये क्या है, ये आपका डायरेक्ट टैक्स है, ठीक है। TDS क्या है, डायरेक्ट टैक्स के अंतर्गत आता है। और जो आपने पीछे जीएसटी पढ़ा है तो जीएसटी जो था ये आपका इनडायरेक्ट टैक्स में आता है, ठीक है। ये किसमें आता है, जीएसटी इनडायरेक्ट टैक्स में। और जो TDS है ये आपका डायरेक्ट टैक्स के अंतर्गत आता है। देखिए यहाँ पर डेफिनेशन पढ़ते हैं। TDS सरकार द्वारा डायरेक्ट टैक्स का एक तरीका है, इसमें टैक्स की चोरी को रोका जाता है। अब टैक्स की चोरी को रोका कैसे जाता है, तो देखिए यहाँ पर TDS क्या है, ये एक डायरेक्ट टैक्स है। डायरेक्ट टैक्स जो कि इनकम टैक्स होता है, ठीक है। जो इनकम टैक्स आपका होता है वो किसके अंतर्गत आता है, वो आपका डायरेक्ट टैक्स के अंतर्गत आता है। आपको पता होगा इनकम टैक्स यानी डायरेक्ट टैक्स, ठीक है। तो जो TDS है ये भी एक इनकम टैक्स है। TDS क्या है, ये इनकम टैक्स है, ठीक है। तो TDS की हमें जरूरत क्यों पड़ी, तो TDS की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि पहले क्या होता था, अगर मान लेते हैं किसी की इनकम दो लाख रुपए हुई, ठीक है, तो लोग क्या करते थे कि दो लाख की इनकम हुई है लेकिन गवर्नमेंट को वो पचास हज़ार इनकम दिखा करके उसमें टैक्स जो था वो चोरी कर लेते थे या फिर पूरी इनकम दिखाते ही नहीं थे, ठीक है। तो इस तरीके से जो टैक्स था वो चोरी हो जाता था। लेकिन TDS के आने के बाद में क्या हुआ कि टैक्स की जो चोरी थी वो कम पड़ने लगी, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर कम क्यों पड़ी, इसके पीछे रीजन ये है क्योंकि पहले क्या होता था कि दो लाख की इनकम हमारी हुई तो हमें ही गवर्नमेंट को टैक्स पे करना होता था, ठीक है। यहाँ पर दो लाख की इनकम हुई, हमने पचास हज़ार दिखा दिया, ठीक है, मान लेते हैं पचास हज़ार दिखा दिया, तो इस तरीके से टैक्स चोरी हो जाता था क्योंकि यहाँ पर हमें टैक्स पे करना होता था। लेकिन TDS में क्या होता है कि TDS में टैक्स आपको पे नहीं करना होता, यानी कि जिसकी इनकम होती है उसे टैक्स नहीं पे करना होता, बल्कि वो इनकम जो दे रहा है, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं और आपकी जो सैलरी है वो साठ हज़ार रुपये है, जो कि इनकम आपकी हुई, ठीक है। तो साठ हज़ार रुपये आपकी पर मंथ जो है वो इनकम है। तो यहाँ पर गवर्नमेंट को TDS जाना चाहिए, यानी इनकम टैक्स जाना चाहिए इस सैलरी पर आपके। तो अगर ये सैलरी आपको मिलती है, फिर अगर आपको टैक्स देना होगा तो यहाँ पर आप सैलरी कम भी दिखा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर TDS के केस में क्या होता है कि जो कंपनी सैलरी पे करती है वो उसी टाइम पे करते टाइम ही TDS काट लेती है, और वो TDS काटने के बाद जो कंपनी है वो आपके पैन कार्ड के थ्रू, यानी जमा टैक्स जो होता है, यानी जो आपका टैक्स जमा होता है वो आप ही के नाम पर जमा होता है, आपके पैन कार्ड के थ्रू गवर्नमेंट को वो टैक्स कंपनी पे करती है जो कि आपके सैलरी में से पहले ही काट लेती है, बाकी जो बचा वो आपको सैलरी देती है। मान लेते हैं साठ हज़ार है और एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि दस हज़ार टैक्स जो है वो TDS पे कर दिया तो दस हज़ार पे हो गया, बाकी जो पचास हज़ार है वो आपको मिल गया सैलरी में, ठीक है। साठ हज़ार सैलरी लेकिन आपको पचास हज़ार ही मिले, बाकी का TDS कट गया, ठीक है। तो इस तरीके से होता है। अभी इसको आगे हम देखेंगे डिटेल में प्रैक्टिकली। चलिए फिलहाल आगे बढ़ते हैं। TDS को साधारण तरीके से इस तरह से समझ सकते हैं, आपकी इनकम का कुछ भाग आपको इनकम प्रदान करने वाली संस्था द्वारा काटा जाता है, यानी कि जो भी आपको इनकम प्रोवाइड कर रही है वो ऑर्गेनाइजेशन, वो संस्था क्या करती है, वो कंपनी क्या करती है कि आपके अमाउंट से कुछ TDS काट लेती है, ठीक है। वही चीज़ बताई गई है। टैक्स कलेक्शन से होने वाली इनकम सरकार का रेवेन्यू है, ये तो आपको पता ही है, यहाँ पर आप इसको पढ़ सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जो टैक्स होते हैं वो गवर्नमेंट ही लगाती है और गवर्नमेंट टैक्स क्यों लगाती है ये भी आपको अच्छे से पता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फिर उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं TDS deductor and TDS deductee के बारे में। तो TDS deductor and TDS deductee क्या होता है, तो यहाँ पर देखिए, किसी भी तरह के पेमेंट के ट्रांजैक्शन में दो पर्सन होते हैं, यानी कि कोई भी अगर आप ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, पेमेंट कर रहे हैं, तो वहाँ पर दो पर्सन होंगे, एक होगा जिसको पेमेंट मिल रहा होगा, दूसरा होगा जो कि पेमेंट कर रहा होगा, ठीक है। यानी कि एक पैसा दे रहा होगा, दूसरा पैसा ले रहा होगा। तो जाहिर सी बात है कि किसी पेमेंट ट्रांजेक्शन में दो पर्सन होंगे। तो इसमें क्या होता है कि TDS के रूल के अनुसार जो भी पर्सन पेमेंट करता है, यानी जो भी पर्सन पेमेंट करता है वह पर्सन TDS काटने के लिए जिम्मेदार होता है। यानी कि अगर कंपनी पेमेंट कर रही है तो वो TDS काटेगी, और जो TDS काटता है उसी को बोलते हैं TDS डिडक्टर, ठीक है। जो पेमेंट काटता है यानी कि जो TDS काटता है उसी को बोलते हैं TDS डिडक्टर। तो आई थिंक समझ आ गया होगा कि TDS डिडक्टर किसे कहते हैं। TDS डिडक्टर हम उसे कहते हैं जो टैक्स काटता है, यानी कि जो TDS काटता है। जैसे कंपनी हो गई, आप अगर किसी को पेमेंट कर रहे हैं तो अगर आप ही TDS काट लेंगे तो उस केस में आप TDS डिडक्टर होंगे। TDS डिडक्टी क्या होता है, तो ये भी आपको पता चल गया होगा कि TDS डिडक्टी क्या होता है, जो पेमेंट प्राप्त करता है यानी जिसका TDS कटता है, ठीक है। जैसे आपको सैलरी मिली पचास हज़ार और पचास हज़ार में से TDS कुछ परसेंट जो है वो कट गया, तो उस केस में जो TDS काटेगा, जो कंपनी होगी वो TDS डिडक्टर कहलाएगी और आप TDS डिडक्टी कहलाएंगे। तो आई थिंक समझ आ गया होगा कि TDS डिडक्टर और TDS डिडक्टी क्या होता है, ठीक है। अगर हम बात करें एक कंपनी की, तो जो कंपनियां होती हैं या कोई भी इंडिविजुअल पर्सन हो गया, ठीक है, ज़्यादातर केस में कंपनी की बात करते हैं, तो कंपनी में क्या होता है कि कभी कभी कंपनी जो है वो TDS डिडक्टर भी होती है और किसी दूसरे केस में वो TDS डिडक्टी भी होती है। जैसे कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ को सैलरी पे की, तो उस केस में TDS डिडक्टर कंपनी होगी, जो कंपनी होगी वो क्या होगी, TDS डिडक्टर होगी। और अगर मान लेते हैं कि कंपनी को कहीं से रेवेन्यू हुई किसी दूसरी कंपनी से या कहीं से भी इनकम हुई या इंटरेस्ट मिला या ऐसा कुछ, तो उस केस में TDS उसका कंपनी का कटेगा, तो उस केस में जो कंपनी है वो क्या होगी, वो होगी TDS डिडक्टी। तो आई थिंक समझ आ गया होगा। बाकी इसको आगे हम प्रैक्टिकली क्वेश्चन के माध्यम से देखेंगे।
तो यहाँ पर TDS deductor and TDS deductee दोनों समझ आ गए होंगे। TDS डिडक्टर यानी कि जो पेमेंट काटता है यानी TDS काटता है, और TDS डिडक्टी यानी जिसका TDS कटता है, ठीक है, यानी प्राप्त करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर बताया भी क्या है, और जिस पर्सन को पेमेंट प्राप्त होता है उस पर्सन को TDS डिडक्टी कहा जाता है। TDS किस तरह के पेमेंट पर और कब काटा जाता है, इसको समझते हैं। तो TDS कब काटा जाता है और किस तरह के पेमेंट पर काटा जाता है। तो वर्तमान में सरकार द्वारा काफ़ी तरह के पेमेंट्स को TDS के दायरे में लाया जा चुका है, यानी कि आज के समय में सभी तरह के पेमेंट पर TDS कटना अनिवार्य है। अगर आप TDS नहीं काटते हैं तो आप पर इंटरेस्ट और पेनल्टी लगाई जाएगी, ठीक है। अब ये यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, अभी आपको सब समझ आ जाएगा। तो देखिए TDS के दायरे में कुछ इंपॉर्टेंट पेमेंट, वैसे तो बहुत सारे पेमेंट पे TDS लगता है, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट है, जैसे सैलरी हो गया, आपको सैलरी मिलती है, इंटरेस्ट मिलता है, ठीक है, या प्रोफेशनल फीस हो गई, कोई कंसल्टिंग रेवेन्यू हो गई, या कोई कमीशन हो गया, ठीक है, या ब्रोकरेज फीस हो गई, या आप रेंट किराया वगैरह दे रहे हैं या पा रहे हैं, ठीक है, या फिर कोई ऐसा अमाउंट जैसे लॉटरी टिकट आपकी लग गई हो, या फिर ऑनलाइन गेम आपने कोई जीता हो दस हज़ार पचास हज़ार का और वहाँ पर वो पैसा आपके अकाउंट में आएगा तो वहाँ पर TDS वगैरह कट करके, या फिर जैसे केबीसी हो गया, केबीसी में जैसे आप कोई भी अमाउंट जीतते हैं तो उस केस में आपका उसके ऊपर उस अमाउंट पर TDS जो है वो कटेगा, ठीक है। तो जो पेमेंट करेगा वो TDS काटेगा और आप TDS डिडक्टिव होंगे। तो यहाँ पर इस तरह के पेमेंट पर जो है TDS काटा जाता है। अब इसमें लिमिट होती है, ऐसा नहीं है कि आपकी पाँच हज़ार सैलरी है उसमें TDS काटा जाएगा, ऐसा नहीं है। तो देखिए यहाँ पर आगे बताया गया है, हालांकि इन सभी पेमेंट्स पर TDS तभी काटा जाएगा जब किए जाने वाले भुगतान निर्धारित लिमिट से ज़्यादा होंगे, ठीक है। निर्धारित लिमिट से कम पेमेंट होने पर TDS नहीं काटा जाएगा। अब वो लिमिट क्या है तो वो आगे देखिए यहाँ पर सेक्शन वाइज बताया गया है। TDS रेट चार्ट, ठीक है। तो TDS रेट चार्ट जो है ये आपका फाइनेंशियल ईयर 2020 और 21 का है और ये कोविड 19 के दौरान का है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि इसमें जो TDS रेट है वो थोड़ा सा कम कर दिए गए हैं, गवर्नमेंट की तरफ से राहत दी गई है। लेकिन आपका जो TDS चार्ट है, TDS रेट चार्ट है, ये हर फाइनेंशियल ईयर में कुछ ना कुछ चेंज होता रहता है। तो अगर आप TDS की एंट्री करते हैं प्रोफेशनली तो उस केस में आपको अपडेट रहना पड़ेगा, गूगल से सारी चीज़ें आपको इकट्ठा करनी पड़ेंगी, ठीक है, कि कब रेट चेंज हो रहा है, कैसे क्या है, तो वो सारी चीज़ें आपको गूगल करनी पड़ेंगी। फिलहाल यहाँ पर आपके सामने जो है ये 2020 और 21 का है, कोविड 19 के दौरान जो यहाँ पर आपका TDS रेट चार्ट है, ठीक है। तो अभी तो फिलहाल यहाँ पर हम सीख रहे हैं तो इसमें कोई खास दिक्कत नहीं है, लेकिन जब आप प्रोफेशनल वर्क करेंगे तो वहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि करंट टाइम में किस अमाउंट पर कितने परसेंट टैक्स लिया जा रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखनी है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सबसे पहले सेक्शन कोड दिया गया, ठीक है। तो सेक्शन कोड क्या होता है कि कोई भी पेमेंट जो होता है उसका एक सेक्शन कोड होता है। जैसे यहाँ पर जो सैलरी की बात करें तो सैलरी आता है आपका 192 सेक्शन में, ठीक है। 192 में पेमेंट ऑफ सैलरी, इसमें क्या होता है, इसमें कितने परसेंट कटेगा, तो यहाँ पर बताया गया as per income tax slab. तो इसके बारे में अभी हम आगे देखेंगे। इसका जो इनकम टैक्स स्लैब है ये अलग है, ठीक है। जो सैलरी होती है इसका जो स्लैब है वो पूरा तरीके से अलग है, तो इसके बारे में अभी अगली स्लाइड में हम देखेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर 192 ए सेक्शन में प्रोविडेंट फंड, जैसे आपका पीएफ वगैरह हो गया, तो उस वो अगर पचास हज़ार पर एनम से ज़्यादा है, ठीक है, ध्यान रखना पीएफ है वो पचास हज़ार रुपये पर ईयर से ज़्यादा है, तो उस केस में आपका दस परसेंट कटेगा उस पर, ठीक है। और यहाँ पर बताया गया इंडिविजुअल एंड अदर के लिए, ठीक है। तो इंडिविजुअल यानी कि कोई अकेला व्यक्ति, अकेला पर्सन, और अदर में आपकी कंपनी, ऑर्गेनाइजेशन, ये सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर दोनों चीज़ें बताई गई हैं, आप इसको देखिए, यहाँ पर देख सकते हैं, नीचे बढ़ते हैं, स्क्रॉल करते हैं, देखिए जैसे यहाँ पर आपका इंटरेस्ट हो गया, ठीक है, इंटरेस्ट वगैरह हो गया तो ये आपका 193 सेक्शन में आएगा और इसमें लिमिट है 10,000 पर एनम। तो यहाँ पर आपका अगर इंडिविजुअल है तब भी आपका 7.5 लगेगा और अगर अदर है तब भी आपका 7.5 ही लगेगा, ठीक है। ये 10% था लेकिन यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के दौरान ये कम कर दिया गया, ठीक है। तो ये ये चीज़ें ध्यान रखना आप, आगे बढ़ भी सकता है। फिर उसके बाद डिविडेंड, तो यहाँ पर डिविडेंड यानी कोई लाभांश खाते होंगे अगर, तो वहाँ पर अगर पाँच हज़ार पर एनम है तो यहाँ पर इंडिविजुअल के लिए देखिए कुछ नहीं है और अदर के लिए 7.5% रेट है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटी हो गया। अगर आप कोई ऑनलाइन गेम जीतते हैं, ठीक है, कोई भी गेम जीतते हैं और वहाँ से अगर कार्ड वगैरह खेलते हैं, उससे जो पेमेंट आपको मिलेगा तो अगर दस हज़ार पर एनम से ज़्यादा होगा तो वहाँ पर आपका तीस परसेंट घटेगा, चाहे आप इंडिविजुअल हो या फिर वो कोई कंपनी हो, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर जैसे आप हॉर्स रेस जीतते हैं, ठीक है, जो हॉर्स रेस वगैरह होती हैं, अगर वहाँ पर आप बेट लगाते हैं तो वहाँ पर अगर आप जीतते हैं तो वहाँ पर भी आपका तीस परसेंट कटेगा TDS, ठीक है। जो भी आपको पे करेगा वो तीस परसेंट TDS काटने के बाद में आपको पेमेंट करता है, ठीक है। तो फिलहाल तो इसकी प्रैक्टिकल एंट्री हम देखेंगे आगे, जैसे इंश्योरेंस कमीशन हो गया, ठीक है, या कोई भी एल आई सी की पॉलिसी हो गई उसका पेमेंट मिल रहा है, तो यहाँ पर लिमिट दी गई है और कितने परसेंट काटा जाएगा इंडिविजुअल के लिए और अदर के लिए। देखिए यहाँ पर चेंज है, यहाँ पर इंडिविजुअल के लिए 3.7 है और यहाँ पर अगर कोई कंपनी है तो उसके लिए 7.5% दिया गया है, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। वैसे तो इसको यहाँ पर आपको रटने की ज़रूरत नहीं है, ये लिस्ट आपके पास होनी चाहिए और हर साल ये अपडेट भी होती रहती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये चीज़ें याद करने की जरूरत नहीं है, बस आप एंट्री करेंगे तो उस टाइम ये लिस्ट आपके पास होनी चाहिए और जैसे जैसे आप एंट्री करते जाएंगे ये चीज़ें ऑटोमेटिक याद हो जाएंगी, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर आप इसको आराम से देख सकते हैं। जैसे यहाँ पर अगर आप रेंट देते हैं, ठीक है, रेंट की बात करें तो यहाँ पर अगर आप दो लाख चालीस हज़ार पर एनम, ठीक है, दो लाख चालीस हज़ार पर एनम इससे ज़्यादा रेंट अगर आप देते हैं तो वहाँ पर आपका TDS कटेगा one point five, one point five percent individual के लिए और कंपनी के लिए, ठीक है। और किस टाइप का रेंट, यहाँ पर रेंट कोई प्लांट या कोई मशीनरी का रेंट होगा तब। और अगर आप किसी लैंड या बिल्डिंग की बात करें, फर्नीचर एंड फिटिंग की बात करें, इसका अगर आप रेंट देते हैं तो यहाँ पर लिमिट जो है थ्रेशोल्ड लिमिट ये दो दो लाख चालीस हज़ार ही है, लेकिन यहाँ पर इसका जो रेट है वो ज़्यादा है, seven point five, seven point five individual के लिए और ये आपका अदर के लिए, ठीक है। तो ये आपको समझ आ गया होगा। तो यहाँ पर ये सब चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं और जिसकी ज़रूरत पड़ेगी उसको हम बताएंगे भी आपको। तो ये सारे रेट यहाँ पर बताए गए हैं। फिर यहाँ पर देखिए ये सैलरी के लिए बताया गया, जो कि ये अलग इमेज में हमने बताया है। अलग इसलिए क्योंकि इसका जो सैलरी का होता है ये थोड़ा अलग तरीके से कैलकुलेट किया जाता है। इनकम टैक्स स्लैब इसका सैलरी का ये होता है, ठीक है। सैलरी ये इसका सेक्शन कोड क्या है आपको पता है, 192, ठीक है। 192 के अंतर्गत सैलरी का, सैलरी के ऊपर TDS काटा जाता है। अब किस तरह से सैलरी पर TDS किस तरह से कटता है इसको समझते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अगर आपकी सैलरी ढाई लाख तक है, ठीक है, यानी कि जीरो से लेकर के ढाई लाख तक है, तो इस केस में आपका जो TDS है वो नहीं लिया जाएगा। ये पर एनम की बात हो रही है, ठीक है। अगर आपकी सैलरी एक साल में ढाई लाख है या ढाई लाख से कम है तो उस केस में आपका TDS जो है वो नहीं काटा जाएगा, ठीक है। तो इतना तो आपको क्लियर हो गया। फिर अगर आपकी सैलरी ढाई लाख से तीन लाख के बीच में आती है या तीन लाख से पाँच लाख के बीच में आती है तो हम इसको डायरेक्टली इस तरह से कह सकते हैं कि ढाई लाख से पाँच लाख के बीच में, ध्यान रखना, अगर आपकी सैलरी ढाई लाख से पाँच लाख के बीच में आती है, पर एनम की बात कर रहे हैं, मंथली बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, पर एनम, ठीक है। तो यहाँ पर ढाई लाख से पाँच लाख के बीच में अगर आपकी सैलरी आती है तो वहाँ पर आपका पाँच परसेंट टैक्स काटा जाएगा। लेकिन जो पाँच परसेंट टैक्स आपका कटेगा इसमें रिफंड भी हो जाता है, टैक्स रिबेट, ठीक है। अंडर सेक्शन एट्टी सेवन ए के अंतर्गत आपका जो टैक्स होता है वो रिबेट हो जाता है, रिफंड हो जाता है। तो यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर भी आपका टैक्स इसमें दोनों में नहीं लगेगा। यानी कि अगर आप जीरो से लेकर के पाँच लाख तक की सैलरी है पर एनम तो उस केस में आपका TDS जो है वो नहीं लिया जाएगा, TDS आपका नहीं काटा जाएगा, ठीक है। और अगर काटा भी जाता है यहाँ पर ढाई लाख से पाँच लाख के बीच में तो आपका वो रिबेट रिफंड हो जाएगा। तो इसमें तो कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है, यहाँ पर आपका टैक्स नहीं लगना है। लेकिन अगर आपकी सैलरी पाँच लाख से साढ़े सात लाख के बीच में है पर एनम तो यहाँ पर आपका दस परसेंट टैक्स लगेगा, ठीक है, आपका यहाँ पर दस परसेंट लगेगा। और अगर सात लाख से <clears throat> और अगर आपकी साढ़े सात लाख से दस लाख के बीच में है तो पंद्रह परसेंट, और दस लाख से साढ़े बारह लाख तो बीस परसेंट, और बारह से पंद्रह तो यहाँ पर आपका पच्चीस परसेंट, ठीक है। अब ये काटा कैसे जाता है इसको समझते हैं। तो देखिए मान लेते हैं कि आपकी सैलरी जो है वो पाँच लाख पर एनम से ज़्यादा है, ठीक है, पाँच लाख पर एनम से ज़्यादा है, तो क्या पूरे, जैसे मान लेते हैं आपकी सैलरी कितनी है छः लाख, आपकी सैलरी कितनी है छः लाख है, ठीक है, यहाँ पर हमने लिख दिया आपकी सैलरी छः लाख पर एनम है, तो छः लाख पर एनम है तो ये यहाँ पर देखिए क्रॉस हो गया, पाँच लाख रुपए से ज़्यादा हो गया ना, तो अगर पाँच लाख से ज़्यादा हो गया तो ये दस परसेंट के रेट में आएगा। तो अगर ये दस परसेंट में आएगा तो क्या क्या छः लाख रुपये पर दस परसेंट काटा जाएगा? नहीं, यहाँ पर जितना इनकम टैक्स स्लैब का मतलब यही है कि जितना ऊपर गया है, तो यानी कि अगर आपकी सैलरी हमने बताया कि छः लाख है तो छः लाख सैलरी अगर आपकी है तो उसमें इसके ऊपर कितना जा रहा है, पाँच लाख के ऊपर एक लाख जा रहा है, यानी कि आपका जो दस परसेंट टैक्स कटेगा वो सिर्फ एक लाख रुपए पर कटेगा, ध्यान रखना, ठीक है। तो जो दस परसेंट टैक्स कटेगा वो कितने पे कटेगा, एक लाख रुपए पर कटेगा, इसका ध्यान रखना ये जरूरी है, ठीक है। यहाँ पर पूरा छः लाख पर आपका टैक्स नहीं कटेगा, अगर छः लाख पर कटेगा तब तो बहुत ज़्यादा हो गया TDS, ठीक है। तो यहाँ पर जो लिमिट क्रॉस हो रही है, जैसे यहाँ पर पाँच से साढ़े सात लाख के बीच में, तो अगर इसके बीच में है तो जितना ऊपर है बस उतना ही आपका टैक्स कटना है, यानी एक लाख के ऊपर, ठीक है। और इसी तरह से मान लेते हैं कि आपकी सैलरी आठ लाख रुपए है, आपकी सैलरी कितनी है, आपकी सैलरी आठ लाख है, तो अगर आठ लाख है तो ये पाँच लाख से ऊपर जा रहा है, तो पाँच लाख से साढ़े सात लाख के बीच में कितना हुआ, ढाई लाख रुपए हुआ, कितना हुआ, ये आपका हो गया ढाई लाख। तो ढाई लाख रुपए पर दस परसेंट कटेगा, ढाई लाख पर कितना कटेगा, दस परसेंट कटेगा। बाकी अगर आठ लाख है तो ये इस वाले स्लैब में भी चला जाएगा, तो इस स्लैब में जब जाएगा तो साढ़े सात लाख से यहाँ से स्टार्टिंग होती है, तो यानी कितना ज़्यादा है, पचास हज़ार, तो ये आपका पचास हज़ार रुपये पर पंद्रह परसेंट कटेगा। I think समझ आ गया होगा, ठीक है। तो यहाँ पर पचास हज़ार रुपये पर पंद्रह परसेंट कटेगा, ढाई लाख पर दस परसेंट कटेगा। तो ये आपका इस तरह से इनकम टैक्स स्लैब ये काम करता है। तो I think समझ आ गया होगा, अगर कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। इसको आप आराम से ध्यान से देखें।
इसी तरह से अगर आपकी सैलरी मान लेते हैं बारह लाख है, कितनी है, अगर आपकी सैलरी है बारह लाख रुपए, तो इस कंडीशन में क्या होगा, इस कंडीशन में पाँच से साढ़े सात लाख ये तो क्रॉस ही कर रहा है, तो ये आपका पूरा ढाई लाख हो जाएगा, ठीक है। और इसी तरह से साढ़े सात से दस लाख ये भी क्रॉस कर रहा है, तो यहाँ पर भी आपका ढाई लाख आएगा, ठीक है, इस तरह से। और फिर दस से साढ़े बारह लाख, तो इसमें कितना आएगा, इसमें आएगा आपका दो लाख रुपए, इसमें कितना आएगा आपका दो लाख रुपए। तो यहाँ पर अब ढाई लाख पर आपका दस परसेंट कटेगा, ढाई लाख पर आपका पंद्रह परसेंट कटेगा और दो लाख पर आपका बीस परसेंट कटेगा। और तीनों को जोड़ने के बाद जो टैक्स होगा वो आपका TDS पेमेंट किया जाएगा, ठीक है, यानी TDS अब उतना आपका कटेगा। तो इस तरह से यहाँ पर सैलरी पे काम होता है। तो आई थिंक समझ आ गया होगा। और अगर आप पाँच लाख से नीचे हैं तो वहाँ पर आपका कोई भी टैक्स नहीं कटेगा। बाकी इसको आगे और हम डिटेल में देखेंगे। और बाकी TDS कैलकुलेशन के लिए जो हमने एक्सेल फाइल दी है वहाँ से भी आप देख सकते हैं। देखिए जैसे अभी हमने थोड़ी देर पहले जो बताया वही सेम चीज़ है। अगर आपकी सैलरी दो लाख नब्बे हज़ार है तो ये कितने से नीचे है, पाँच लाख से नीचे है ना, तो पाँच लाख से नीचे तो कोई टैक्स लगता ही नहीं है। लेकिन अगर मान लेते हैं कि लगता है, जैसे हमने बताया था कि ढाई लाख से अगर ऊपर है तो वहाँ पर फाइव परसेंट लगता है, लेकिन वो रिबेट हो जाता है। तो वही चीज़ यहाँ पर बताई गई है, दो लाख नब्बे हज़ार है तो दो लाख नब्बे हज़ार में इसमें आपका जो चालीस हज़ार रुपये ऊपर जा रहा है, ठीक है, चालीस हज़ार ज़्यादा हो रहा है ढाई लाख से, इसमें चालीस हज़ार में आपका कटेगा पाँच परसेंट, तो पाँच परसेंट के हिसाब से चालीस हज़ार पर दो हज़ार रुपये हुआ, लेकिन ये आपका रिबेट भी हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर अंडर सेक्शन एटी सेवन ए के तहत आपका ये रिफंड हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका टैक्स जो है वो जीरो होगा, ठीक है, पे नहीं करना है। इसी तरह से अगर तीन लाख नब्बे हज़ार हुआ तो तीन लाख नब्बे हज़ार में आपने ढाई लाख से ऊपर जितना भी हुआ उतने अमाउंट पर सात हज़ार रुपये आपका टैक्स हुआ। ये जो सात हज़ार आया है ये पाँच परसेंट के हिसाब से निकाला गया, लेकिन तीन लाख नब्बे हज़ार पर नहीं निकाला गया, ठीक है, ये ढाई लाख से जितना ऊपर है, ठीक है, तीन लाख नब्बे हज़ार से ढाई लाख माइनस करो, जितना बचेगा उतने पर पाँच परसेंट निकाल करके जो अमाउंट आया वो रिफंड भी हो जाएगा, तो यहाँ पर भी आपको टैक्स पे नहीं करना है। इसी तरह से यहाँ पर चार लाख नब्बे हज़ार, तो ये भी पाँच लाख के नीचे है, तो इसमें भी आपका ये रिफंड हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आपकी सैलरी बारह हज़ार है, सॉरी बारह लाख है पर एनम, ठीक है, तो बारह लाख पर एनम होगा तो ये आपका क्रॉस होगा, तो क्रॉस होगा तो यहाँ पर आपका ये जो है एक लाख दो हज़ार पाँच सौ रुपये ये आपका यहाँ पर टैक्स होगा और इसमें कोई रिफंड नहीं होगा और ये आपका पूरा टैक्स यहाँ पर पे करना पड़ेगा, ठीक है। ये पर एनम की बात कर रहे हैं, तो आई थिंक ये आपका समझ आ गया होगा। अब जो सैलरी होती है ये कोई पर एनम थोड़ी पे करता है, मतलब ये तो मंथली चलती है, तो मंथली चलती है तो उसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो देखिए यहाँ पर उसके लिए हमने एक्सेल में यहाँ पर हमने कुछ फॉर्मूले दे दिए और ये सीट भी हमने तुमको दे दी है, ठीक है, तो ये वहाँ से डाउनलोड करके इसको आप प्रैक्टिकल कर सकते हैं। देखिए मान लेते हैं किसी की सैलरी जो है वो एक लाख रुपए है, ठीक है, तो अगर सैलरी एक लाख रुपए है तो पर एनम की कितनी हो गई, बारह लाख रुपए हो गई। यहाँ पर हमने फॉर्मूला लगाया तो ये बारह लाख आ गया, ठीक है, तो एक लाख अगर पर मंथ है तो बारह लाख रुपए पर ईयर हो गया। अब यहाँ पर हमने इनकम टैक्स स्लैब बनाया जिसमें फार्मूले वगैरह लगे हैं, तो देखिए यहाँ तक तो आपका ये कुछ लगना ही नहीं है, सब जीरो है इसके ऊपर, ठीक है।
फिर ये सैलरी जो है ये 12 लाख है, तो 12 लाख है यानी कि ये यहाँ तक इस वाले स्लैब तक आएगा, ठीक है। तो इस वाले स्लैब तक आएगा तो ये ढाई लाख हो गया, ढाई लाख हो गया और ये आपका यहाँ पर 2 लाख ज़्यादा है। तो इस हिसाब से ढाई लाख पर 10% के हिसाब से आपका पच्चीस हज़ार हुआ, पंद्रह परसेंट के हिसाब से सैंतीस हज़ार हुआ और बीस परसेंट दो लाख पे आपका ये चालीस हज़ार हुआ। तो टोटल आपका टैक्स कितना हो गया पर एनम का, बारह लाख अगर आपकी सैलरी है तो उसमें से आपका पर एनम एक लाख दो हज़ार पाँच सौ रुपये ये टैक्स आपका चला जाएगा। और अगर मंथली बात करें तो मंथली अगर आपको सैलरी एक लाख रुपए मिलती है तो एक लाख रुपए पर मंथ के हिसाब से सैलरी जो है उसमें आपका आठ हज़ार पाँच सौ इकतालीस रुपये ये आपका पर मंथ टैक्स जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपका पर मंथ कितना टैक्स जा रहा है, आठ हज़ार पाँच सौ इकतालीस रुपये, और पर एनम कितना जा रहा है, दस लाख सॉरी एक लाख पच्चीस सौ रुपये, ठीक है। और अगर हम बात करें पर मंथ की परसेंटेज में तो परसेंटेज में यहाँ पर आपका eight point five four one six ये इतना आपका पर मंथ परसेंट में जा रहा है, ठीक है। तो ये I think समझ आ गया होगा। तो चलिए यहाँ पर इसको हम एक्सेल में आपको दिखाते हैं। एक्सेल वाली फाइल जो हमने डाउनलोड की थी उसको ओपन करते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये एक्सेल में है। अगर मान लेते हैं आपकी सैलरी यहाँ पर पैंसठ हज़ार रुपये, ठीक है, पैंसठ हज़ार रुपये सैलरी है, तो यहाँ पर आपका कितना टैक्स लगेगा। देखिए पैंसठ हज़ार अगर है तो आपका टोटल पर एनम हो गया सात लाख आठ सात लाख अस्सी हज़ार, उसमें आपको टैक्स पे करना है उनतीस हज़ार पाँच सौ, जो कि यहाँ पर इस वाले स्लैब तक केवल आपका आता है। अगर आपकी सैलरी मान लेते हैं पच्चीस हज़ार है, कितनी है, पच्चीस हज़ार पर मंथ है, तो ये आपका कितना हुआ, तीन लाख रुपये हुआ पर एनम का। तो यहाँ पर आपका कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर अगर आपकी सैलरी मान लेते हैं चालीस हज़ार है, तो अगर आपकी सैलरी चालीस हज़ार है तो ये आपका चार लाख अस्सी हज़ार हुआ, तब भी आपका कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप जो है पर मंथ वाली सैलरी डालेंगे, आपकी मंथली जितनी सैलरी है, बाकी यहाँ पर ये सारी कैलकुलेशन हो जाएंगी क्योंकि यहाँ पर हमने इसमें फार्मूले लगा रखे हैं। और बाकी ये फार्मूले कैसे काम करते हैं तो ये अगर आपने एक्सेल पढ़ा है तो आपको पता होगा, और एक्सेल नहीं पढ़ा है तो एक्सेल पढ़ भी लें क्योंकि tally के साथ में एक्सेल भी आपको आना ज़रूरी है, ठीक है। इसलिए क्योंकि अगर कभी ज़रूरत पड़ती है तो आप एक्सेल का भी यूज़ करें। तो यहाँ पर जो भी फार्मूले वगैरह लगे हैं तो ये सब हमने जो है एक्सेल वाली सीरीज में समझाए हैं कि कब कौन सा फार्मूला है और किससे क्या होता है। तो फिलहाल यहाँ पर इसको छोड़ते हैं। आपको ये तो पता चल गया कि यहाँ से हम TDS कैलकुलेट कर सकते हैं और इसकी ज़रूरत हमें बाद में फिर से पड़ेगी जब हम एंट्री करेंगे। तो यहाँ पर अब वापस आते हैं नोट्स की तरफ। तो यहाँ पर TDS कैसे कैलकुलेट होगा सैलरी के ऊपर आपको पता चल गया होगा, और TDS क्या है, कौन से अमाउंट पर लगाया जाता है, उस अमाउंट की लिमिट क्या होनी चाहिए और उसका जो सेक्शन होता है, सेक्शन कोड होता है, वो आपको कैसे पता चलेगा। तो वो सारी चीज़ें हमने नोट्स में प्रोवाइड कर दी हैं और आपको हमने समझा भी दिया है। कहने का मतलब यह है कि TDS के बारे में जितना थ्योरी था वो हमने आपको पूरा कंप्लीट करवा दिया है। बाकी यहाँ पर अब आगे हम बात करेंगे एज अ डिडक्टर, यानी कि अगर आप डिडक्टर हैं तो उस केस में आप TDS की एंट्री अपने tally में कैसे करेंगे। तो यहाँ पर हमने कुछ एग्जाम्पल के लिए क्वेश्चन लिए हैं, दस ग्यारह क्वेश्चन है, तो ये TDS डिडक्टर के लिए हैं। और यहाँ पर हमने कुछ एज अ TDS डिडक्टी के लिए लिए हैं। डिडक्टी यानी अगर आपका पेमेंट करता है TDS कोई काटता है दूसरा व्यक्ति, तो उस केस में आप tally में एंट्री कैसे करेंगे, वो सारी चीज़ें हैं। तो इसको हम जो प्रैक्टिकल वाला पार्ट है ये पूरा हम अगली वीडियो में देखेंगे। थ्योरी हमने इस वीडियो में बता दी है, तो थ्योरी में कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। बाकी जो अगला वीडियो होगा वो पूरा प्रैक्टिकल बेस्ड होगा और नोट्स हम कहाँ से डाउनलोड करने हैं ये हमने बता दिया है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, कोई दिक्कत है तो आप कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.